हेलो गाइस, नेक्स्ट एपिसोड के स्टार्ट से पहले आप लोग मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर देंगे। इसे हम अपने नेक्स्ट एपिसोड को स्टार्ट करते हैं, जिसके स्टार्टिंग में हमें शिंग शिंग दिखाई जाती है जो वही वाली न्यूज़ देख रही होती है जहाँ पर वो न्यूज़ वाले वेलान की कंपनी की सारी बातें बता रहे होते हैं जो वेलान ने इसको नहीं बताई थी। इस न्यूज़ से शिंग शिंग को सारी बात का पता लग जाता है। शिंग शिंग के डैड शिंग शिंग को बताने के लिए आते हैं कि तुमसे मिलने के लिए वेलान आया है। शिंग शिंग ये सुनकर कहती है कि डैड अच्छा मैं आती हूँ, और फिर एक एक करके वेलान की सारी चीजें दी हुई को उतारने लगती है और साथ में उसको याद आ रहा होता है कि ये सब पहनकर मैंने किस तरह जाकर अपने डैड को सब कुछ दिखाया था और कहा था कि डैड मैंने इस मेकअप को करने के लिए पूरे पाँच घंटे लगाए हैं और आज वेलान और मेरा एक स्पेशल डे है तो मैं कैसी लग रही हूँ। उसके डैड पहले तो कहते हैं कि चलो मुझे अच्छे से देखने दो कि तुम कैसी लग रही हो, पर फिर भी उसके डैड जब तारीफ नहीं करते तो शिंगशिंग नाराज होने लगती है तो उसके डैड तारीफें करना शुरू हो जाते हैं उसकी। यही सब बातें याद करते हुए शिंगशिंग एक एक करके सब चीजों को उतारने के बाद वेलान से मिलने के लिए बाहर जाती है और उसके डैड जब उसको इस तरह देखते हैं आगे से शिंगशिंग कहने लगती है कि डैड वेलान कहाँ पर है। उसके डैड कहने लगते हैं कि वेलान बाहर ही है। ये सुनकर शिंगशिंग कहती है कि वेलान को अंदर लाएं। ये सुनकर शिंगशिंग के डैड वेलान को बाहर से लेने के लिए चले जाते हैं और फिर वेलान और शिंगशिंग दोनों दिखाई जाते हैं जो दोनों ही बैठे होते हैं। वेलान शिंगशिंग से कहने लगते हैं कि मैं तुम्हारे पास आज इसलिए आया क्योंकि मैं तुम्हें अपनी सारी बात क्लियर करना चाहता हूँ। पर शिंगशिंग आगे से कहने लगते हैं कि नहीं वेलान, तुमने ये बात मुझसे क्यों छुपाई और तुम किस टाइम तक ये बात मुझसे छुपाना चाहते थे। तो वेलान कहता है कि नहीं शिंगशिंग, मैं तुमसे ये बात छुपाना नहीं चाहता था, मैंने तुम्हें ये बात बतानी थी और मुझे खुद ये बात कुछ टाइम पहले ही पता चली है। तो शिंगशिंग कहने लगती है कि तुम्हें पता था ना कि तुम्हारी कंपनी ही मेरे डैड के बाजू जाने की वजह है। वेलान उस पर हाँ कहता है। शिंगशिंग कहती है कि तुम्हें पता था ना कि तुम्हारी कंपनी की वजह से हम लोगों को आर्मी से आना पड़ा था और मेरे पाँव पर चोट लग गई थी जिसकी वजह से उन्होंने मुझे भी भेज दिया। मेरे बहुत से ड्रीम्स थे जिन्हें मैं पूरा करना चाहती थी पर मैं पूरा ना कर पाई उसी तुम्हारी कंपनी की वजह से। वेलान उसको आगे से कहने लगता है कि शिंगशिंग प्लीज मेरी बात तो सुनो, मेरे साइड की भी तो एक्सप्लेनेशन सुनो ना। पर शिंगशिंग उसको मना करने लगते हुए कहते हैं कि वेलान मुझे तुम्हें नहीं देखना, तुम यहाँ से चले जाओ। वेलान शिंगशिंग की ये बात सुनने के बाद चुप करके वहाँ से चला जाता है। वेलान के जाने के बाद शिंगशिंग बहुत रोने लगती है और वेलान जो बाहर जाकर शिंगशिंग को देने वाली रिंग निकाल कर देखने लगता है, उसको याद आने लगता है कि इस रिंग से मैंने कितनी ज्यादा प्रैक्टिस की थी कि मैंने किस तरह शिंगशिंग को प्रपोज करना है। और फिर जब वहाँ से चला जाता है तो नेक्स्ट डे शिंगशिंग दिखाई जाती है जो अभी भी कोई ना कोई सोचों में गुम होती है, यहाँ तक कि खाने के टाइम भी कुछ ना कुछ सोच ही रही होती है। और फिर सोफा पे बैठकर वेलान के दिए हुए मोंकी से वेलान की रिकॉर्डिंग को सुनने लगती है जिसमें वेलान उसको हार्डवर्क का कह रहा होता है और उसको बार बार रिपीट पर लगा के सुन रही होती है। यही सब कर रही होती है तो इतने में शिंगशिंग को मिशी की कॉल आ जाती है। मिशी उसको कॉल करके पूछने लगती है कि क्या तुम कंपनी में नहीं हो। शिंगशिंग उसको बताने लगती है कि नहीं मैं कंपनी में नहीं हूँ। मिशी पूछने लगती है कि तो तुम कहाँ पर हो, कंपनी में तो बहुत बड़ा मसला हुआ हुआ है। शिंगशिंग कहती है कि मैं घर पर हूँ। तो मिशी उसको कहने लगती है क्या तुम बीमार हो। शिंगशिंग उसको आगे से हाँ कह देती है और मिशी उसको बताने लगती है कि ये सब वेलान की वजह से हुआ है और तुम्हें पता है कि वेलान ये कंट्री छोड़कर अब्रॉड जा रहा है शिंगशिंग जैसे ये बात सुनते हैं तो चुप हो जाते हैं और वेलान के घर की तरफ निकलने लगती है। और वेलान दिखाया जाता है जो सामान वगैरह पैक कर रहा होता है जाने के लिए, यहाँ तक कि शिंगशिंग के दिए हुए मोंकी को भी अपने पास रख लेता है और फिर पासपोर्ट को सामने रखकर बैठ जाता है। कहने लगता है कि शिंगशिंग मैं तुम्हें सच निकाल के दिखाऊंगा कि हमारी कंपनी ने ऐसा कुछ भी नहीं किया। ये सोचते हुए अपना बैग लेकर जैसे घर के बाहर जाता है तो देखते हैं कि सामने तो शिंगशिंग आई हुई है। ये देखकर शिंगशिंग के पास जाता है और कहने लगता है कि तुम यहाँ पर कैसे? शिंगशिंग कहती है कि तुम अपनी कंपनी को यहाँ पर छोड़कर कैसे जा सकते हो? वेलान कहता है कि अगर मुझे सच ढूंढना है ना तो मुझे यहाँ से जाना होगा और मैं सच ढूंढ कर रहूंगा, पर तुम मुझे यहाँ पर मिलने के लिए आई, ये देखकर मैं खुश हुआ हूँ। ये सुनकर शिंगशिंग कहती है कि मैं तुम्हारी Personal Assistant हूँ तो इसलिए मैं तुम्हारे पास आई हूँ, वरना मेरा और तुम्हारा कोई भी रिलेशन नहीं है। वेलान जब ये बात सुनता है तो कहने लगता है कि अच्छा चलो फिर मैं चलता हूँ। ये कहकर वहाँ से जाने लगता है। उसके जाने के बाद शिंगशिंग रोने वाली हुई होती है। वैसे ही वेलान पीछे से आकर शिंगशिंग को हग कर लेता है, कहने लगता है कि मैं सच का पता लगाकर वापस आऊंगा, बस तुम्हें मेरा यकीन करना होगा। ये कहकर वहाँ से दोबारा चला जाता है। शिंगशिंग उसके जाने के बाद रोने लगती है कि वेलान अब यहाँ से चला गया है। और दूसरी तरफ गाँव दिखाया जाता है जिसको भी ये न्यूज पहुंच चुकी थी कि वेलान यहाँ से चला गया है, क्योंकि ये बात उसको कई कई ने आकर बताई थी। उसने आकर बताया कि जिस एयरपोर्ट से वो गया है वहाँ पर मेरा दोस्त लगा हुआ है, तो उसने मुझे बताया है और जब मुझे ये बात पता लगी थी तो मैंने उसकी टिकट्स देखकर दोबारा कंफर्म किया। ये सुनकर गाँव कहने लगता है कि वो मेरे साथ एक गेम खेले बगैर ही चला गया, अभी तो मुझे उस गेम में मारना भी था उसको, चलो देख लेते हैं ये लड़का क्या करता है। और जाओ दिखाया जाता है जिसके पास वेलान के डैड के फ्रेंड आते हैं। वो आकर पूछने लगते हैं कि वो मैंने न्यूज सुन ली थी और उस न्यूज को सुनने के बाद वेलान के डैड तो बहुत ज्यादा बीमार हो गए हैं और मुझे वेलान नहीं नजर आ रहा, वो कहाँ पर है। जाओ कहने लगता है कि वो तो अब्रॉड चला गया। तो कहता है कि तुमने रोकने की कोशिश नहीं की। जाओ कहता है कि मैंने उसको बहुत रोकने की कोशिश की, पर आपको पता है ना कि वेलान कैसा है, उसको आपने बचपन से देखा है, वो किसी की बात सुनता है क्या। इतने में उनकी नजर फीफी पर डलती है और जैसे ही वो फीफी को देखता है तो वहीं पर देखता रह जाता है। और फिर फीफी देखती है कि वो उन्हें देख रहे हैं। ये देखकर फीफी चुप करके वहाँ से चली जाती है। जाओ ये देखकर पूछने लगता है कि क्या हुआ और बताने लगता है कि फीफी दूसरी कंपनी से आई हुई है और साथ में ये भी पूछता है कि क्या आप इसको जानते हैं, पर वो नहीं बताता। कहने लगता है कि तुम बताओ वो प्रोजेक्ट का क्या बना, तो वो उस प्रोजेक्ट के बारे में बताने लगता है। और फिर जाओ जब अपना काम वगैरह देख रहा होता है लैब में, तभी देखता है कि फीफी एक जगह पर खड़ी हुई है, बिल्कुल चुप है। उसके पास जाकर पूछने लगता है कि तुम्हें क्या हुआ है, पर फीफी उसको कुछ भी नहीं बताती। तो जाओ कहने लगता है कि तुम मुझे बता सकती हो, कैसा हो हम कहीं पर डिनर करने के लिए चलते हैं, मैं तुम्हें डिनर करवाता हूँ। फीफी उस बात पर हाँ कर देती है। फिर दोनों डिनर करने के लिए एक जगह पर जाते हैं। वहाँ पर जाकर फीफी के लिए जाओ ग्लास में वाइन डालता है। उस वाइन को टेस्ट करने के बाद फीफी कहने लगती है कि तुमने वाइन तो बहुत अच्छी बनाई है, तुमने जिन भी चीजों को ऐड किया है वो बहुत अच्छे से ऐड किया है। तो जाओ कहने लगता है कि तुम्हें पता है ना कि मैं तो लैब में काम करता हूँ, तो मुझे पता है कि कितना केमिकल कितना डालते हैं। फीफी जाओ से कहने लगती है कि तुमने मेरे लिए इतना किया, तुम क्या चाहते हो। जाओ कहता है कि तुम अपने दिल की बात मुझे बता सकते हो कि तुम क्यों सैड हो, पहले तो तुम ऐसे कभी भी नहीं हुई।
यही से हमें शिंगशिंग दिखाई जाती है जो बॉक्सिंग कर रही होती है गुस्से में, पर इतने में उसको वेलान का मैसेज आता है कि चाइना में ये टाइम सोने का हुआ है तो इसलिए तुम्हें गुड नाइट। और दोबारा से फीफी दिखाई जाती है जो जाओ को अपनी सारी बात बताने लगती है कि तुमने मुझसे ये पूछना होगा कि वो अंकल मेरे क्या लगते हैं, तो मैं तुम्हें बता देती हूँ कि वो मेरे बायोलॉजिकल डैड हैं। ये सुनकर तो जाओ शौक हो जाता है, फिर बताने लगते हैं कि उन्होंने तुम्हें नहीं बताया ना? जाओ कहते हैं कि नहीं। तो फीफी कहती है कि उन्होंने मेरी मॉम को डाइवोर्स दे दिया था, जिसके पाँच साल बाद भी वो मुझे अपनी बेटी कभी भी किसी के सामने नहीं कहते। और उनके जाने के बाद मेरी मॉम ने लोगों से कर्जे वगैरह लिए क्योंकि हम अपना काम करना चाहते थे। और मैं पढ़ भी रही थी तो जब मैं आकर स्कूल से देखती थी कि मेरी मॉम के पास कुछ लड़के आए होते थे अपने पैसे वापस लेने के लिए, और मेरे डैड जो एक कंपनी के साथ काम कर रहे थे पर उन्होंने भी उनके साथ गलत किया था। उसके बाद से वो वलान के डैड के नौकर बन गए और तब से वो उनकी ही खिदमत कर रहे हैं। जब मैं इस कंपनी में आई थी तो मुझे लग रहा था कि मैं उनसे मिल लूंगी, पर ये नहीं पता था कि उनका और मेरा इतनी जल्दी आमना सामना हो जाएगा। ये सब बातें बताने के बाद कहने लगते हैं कि तुम्हें जरूर ये मेरी बातें नहीं भूलेंगी। जो कहने लगता है कि सबकी अपनी स्टोरीज होती हैं। और फिर शिंगशिंग दिखाई जाती है जो बॉक्सिंग करने के बाद अब घर पर आ चुकी थी। उसको देखकर उसके डैड कहने लगते हैं कि आ जाओ शिंगशिंग, हम खाना खाते हैं। पर शिंगशिंग मना करते हुए कहने लगते हैं कि नहीं, मैं सोने के लिए जा रही हूँ। आगे से उसके डैड रोक लेते हैं। यहीं पर हमारी एपिसोड भी खत्म हो जाती है। वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करना।